नमस्कार दोस्तों, UPPAC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत हैं, तो जियां दोस्तों आज की अपडेट है, देखिए LTE Great सिछक भरती का जो रिजल्ट है उसको ले करके, और जो दो इक्जाम के रिजल्ट रुके हुए उसको ले करके, तो चलिए बिना देरी के जानेंगे कि क् से ले करके और बहुत धेर सारी सुचनाओं से संबंधी न्यूज हैं, जो की LTE Great से जुड़ी हुई है, तो चलिए आईए देखते हैं, देखिए नियुक्ति पाने को LTE Great चैनी चला रहे हैं, ट्यूटर अभियान, उनके नियुक्ति को ले करके ये हैं, कि जितने सब्जेक्ट का जो रिजल्ट नहीं आया है, उसके बारे में क्या कहना है, ये आज की अपडेट है, उत्तरप्रते शिलोक्षवाग ने LTE Great सिच्छकवर्ती 2018 की तहत 15 में से 13 विजल्ट घोसित कर दिया है, समझ चैनीतों की फाइल नियुक्ति की संतुस्ति के लिए भेज अधितना तो इससे शिच्छा मंतराले देख रहे हैं, उपमुख्यमंत्री डाक्टर दिने सर्मा तक अपनी बात पहुचाने के लिए टुटर अभियान चला रहे हैं, चैनी सुबह 10 से दो पहर 12 वज़े तक और साम में 7 बज़े से टुटर के जरिये CM और डिप्टी CM को सं कर लेते हैं, लोक्षवाइव ने ल्टी ग्रेट सिच्चक बरती परिच्छा 2018 के ताथ 15 विशयों में से 10,768 पदों की सीधी भरती निकाली थी, लेकिन उसमें 15 विशयों की लिखित परिच्छा कराई थी, परिच्छा के दिन वारार्ची में हिंदी और समाजी विज्यान विज्यान का पेपर लीक हो गया था, इससे समाजी विज्यान में 1854 वा हिंदी में 1433 पदों का रिजल्ट अभी जारी नहीं हुआ है, जबकि संस्क्रीट अंग्रेजी, जी विज्यान, गडित, कंप्यूटर, वारी जी, विज्यान, संगीत, क्रिसी, कला, ग्री, विज्या अभियान चला रहे हैं, जितने भी 13, 15 में से 13 सब्जेक्ट के रिजल्ट आ चुके हैं, वो अभियरती ट्विटर अभियान चला रहे हैं, ताकि वो मुख्यमंत्री के पास तक पहुच पाए, और उनकी नियुक्ती जल्दी करी जाए, और इस रिजल्ट को लेकर के भी सारी बाते करी जा रहे हैं, तो जिहां दोस्तों निशिंद रहे हैं, आप सभी लोग के लिए जो भी सूचना होगी, ल्टी ग्रेट से रिलेटेड, वो आप सभी लोग को तुरन सबसे पहले दिया जाएगा, सच्ची और अच्छी गबर, तो जिहां दोस्तों चैनल को अपने दोस्तियार से अच्छा लगता हो, तो शेयर कर दें, बागी बहुत बहुत धन्यवाद